आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर दोस्तों आपका यूनियन बैंक में अकाउंट है और दोस्तों यूनियन बैंक के मोबाइल बैंकिंग को आप यूज करना चाहते हैं, रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं फर्स्ट टाइम, तो दोस्तों कैसे कर सकते हैं, मैं आपको इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस बिल्कुल नए तरीके से बताने वाला हूं कि कैसे आप यूनियन बैंक के मोबाइल बैंकिंग में रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और मोबाइल बैंकिंग में रजिस्ट्रेशन होने के बाद आपको क्या-क्या फीचर मिल जाता है और उन फीचर का कैसे आप लाभ ले सकते हैं, सभी चीज़ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या होगा, अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में जाना है, उसके बाद आपको सर्च करना है यूनियन बैंक, या फिर दोस्तों आप ये भी सर्च कर सकते हैं बी वाई ओ एम, ठीक है, ये सर्च कर सकते हैं। इसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से भी दोस्तों आप डाउनलोड कर सकते हैं इस एप्लीकेशन को। इंस्टॉल होने के बाद दोस्तों आपको करना क्या होगा, ओपन का ऑप्शन दिखाई देगा। सिंपल सा दोस्तों इस ओपन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों ओपन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब जो भी परमिशन मांगेगा वो परमिशन आपको दे देना है, यानी कि अलाउ कर देना है, अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको लैंग्वेज इंग्लिश वाला सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद नीचे में प्रोसीड का ऑप्शन दिखाई देगा, प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे बताया गया कि आपके बैंक अकाउंट में जो भी मोबाइल नंबर लिंक है, यानी कि दोस्तों आपके यूनियन बैंक में जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एस एम एस पैक या फिर दोस्तों अनलिमिटेड पैक होना चाहिए, क्योंकि दोस्तों उस पर ओ टी पी आएगा वेरीफाई करने के लिए। जी हाँ दोस्तों, ओ टी पी आएगा वेरीफाई करने, इसलिए दोस्तों उस नंबर पर एस एम एस पैक या फिर दोस्तों आपका अनलिमिटेड पैक होगा तो भी चल जाएगा। अब आपको करना क्या होगा, नीचे में देखिए एक टर्म एंड कंडीशन का चेकबॉक्स बना हुआ है, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे दोस्तों सभी चीज़ बताया गया, तो आपको करना क्या है, इस चेकबॉक्स पे क्लिक कर देना है। इस चेकबॉक्स पे क्लिक करने के बाद नीचे में देखिए एक्टिवेट का ऑप्शन दिखाई देगा। सिंपल सा दोस्तों आपको इस एक्टिवेट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों इस एक्टिवेट के ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ पे आपको परमिशन दे देना है अलाउ। उसके बाद आपको सिम सेलेक्ट करना है कि जो भी आपके यूनियन बैंक अकाउंट में मोबाइल नंबर लिंक है वो कौन सा सिम में लगा हुआ है, सिम वन में या फिर सिम टू में, वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। चलिए मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ, सिम टू में मेरा लगा हुआ है। अब दोस्तों मैं इस पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे कुछ देर प्रोसेसिंग चलेगा, उसके बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं मोबाइल बैंकिंग आपका यहाँ पे चेकबॉक्स क्लिक है। अगर नहीं यहाँ पे क्लिक होगा तो दोस्तों यहाँ पे मोबाइल बैंकिंग वाले जो चेकबॉक्स बना हुआ है इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर दोस्तों मोबाइल बैंकिंग जब करेंगे तो यहाँ पे फ्यूचर जो भी आपको मिलेगा वो सभी फ्यूचर आपको दिखाई दे देगा। तो आपको करना क्या होगा, मोबाइल बैंकिंग वाला चेकबॉक्स यहाँ पे ऑटोमेटिक क्लिक होगा। अगर नहीं क्लिक होगा आपको उस पर क्लिक करके प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको करना क्या होगा, ओके वाला ऑप्शन दिखाई देगा। सिंपल सा आपको इस ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों इस ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे बोल रहा है चार तरीके से आप दोस्तों यूनियन बैंक के मोबाइल बैंकिंग में रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। फर्स्ट दोस्तों डेबिट कार्ड के through, I have debit card, debit card यानी कि एटीएम कार्ड के थ्रू कर सकते हैं। उसके बाद I have internet banking के जरिए आप दोस्तों मोबाइल बैंकिंग में रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं।
और तीसरा है दोस्तों I have branch generate token, यानी कि दोस्तों आप ब्रांच में जाकर एक टोकन देगा, उस टोकन के जरिए दोस्तों यूनियन बैंक के मोबाइल बैंकिंग में आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आप यूनियन बैंक के मोबाइल बैंकिंग में रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। पर दोस्तों जो बेस्ट तरीका, जो अच्छा तरीका है वो दोस्तों आपको फर्स्ट वाला जो ऑप्शन है I have debit का, यानी कि आपके अगर आपके पास डेबिट का यानी कि एटीएम कार्ड है तो दोस्तों आप घर बैठे ऑनलाइन अपने मोबाइल फ़ोन से ही यूनियन बैंक के मोबाइल बैंकिंग में रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, आपको ब्रांच जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो मैं दोस्तों यहाँ पे डेबिट कार्ड के थ्रू करूँगा, मैं उस ऊपर वाला सेलेक्ट कर लिया। अब दोस्तों डेबिट कार्ड का यहाँ पे 16 डिजिट का नंबर जो होता है, यानी कि एटीएम कार्ड का जो 16 डिजिट का नंबर आता है वो मैं डाल देता हूँ। उसके बाद एक्सपायरी डेट डाल दूंगा, उसके बाद एटीएम कार्ड का पिन जो होता है पिन मैं डाल दूंगा, यानी कि दोस्तों डेबिट कार्ड का जो पिन होता है वो पिन मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको रिजल्ट देना पड़ेगा। यहाँ पर देखिए दे रहा है दोस्तों टू प्लस टू कितना होता है, यहाँ पे मैं फोर लिख दूंगा। आपके केस में दोस्तों यहाँ पे कुछ और हो सकता है, तो आपको यहाँ पे जो भी देगा उस हिसाब से यहाँ पे आंसर आपको दे देना। उसका नीचे में सबमिट का ऑप्शन दिखाई देगा, सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों मैं डेबिट कार्ड वाला ऑप्शन सेलेक्ट किया हूँ, तो डेबिट कार्ड का नंबर, एक्सपायरी डेट, मंथ और ईयर, और दोस्तों डेबिट कार्ड का यानी कि एटीएम कार्ड का पिन डाल दूंगा। उसके बाद दोस्तों जो भी यहाँ पे आपको देगा उसके यहाँ पे रिजल्ट आपको दे देना है। उसके बाद सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। मैं दोस्तों यहाँ पे डेबिट कार्ड का नंबर, डेबिट कार्ड का यहाँ पे एक्सपायरी डेट, मंथ और ईयर डाल दिया हूँ और डेबिट कार्ड का पिन मैं डाल दिया हूँ। उसके बाद जो भी यहाँ पे मुझे दिया है उसका रिजल्ट मैं यहाँ पे आंसर में दे दिया हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, नीचे में सबमिट का ऑप्शन दिखाई देगा, सिंपल सा दोस्तों इस सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सभी डिटेल डालने के बाद सबमिट के ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे बोल रहा है सेट लॉगिन पिन, यहाँ पर दोस्तों लॉगिन पिन आपको बनाना पड़ेगा। लॉगिन पिन क्या होता है दोस्तों, जब आप यूनियन बैंक के मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो लॉगिन पिन मांगेगा, लॉगिन पिन डालेंगे तभी दोस्तों मोबाइल बैंकिंग में आप लॉगिन हो पाएंगे। तो लॉगिन पिन आपको फोर डिजिट का अपने मर्जी के हिसाब से रख लेना है, जो लॉगिन पिन बनाएंगे वही आपको कंफर्म लॉगिन पिन में आपको डाल देना है। सेट लॉगिन पिन में पहले आपको डाल देना है, वही लॉगिन पिन आपको कंफर्म लॉगिन पिन में डाल देना है। सेट लॉगिन पिन में डाल दिया हूँ। अब दोस्तों यहाँ पे कंफर्म लॉगिन पिन है, कंफर्म लॉगिन पिन पे मैं क्लिक करके यहाँ पर दोस्तों जो लॉगिन पिन मैं बनाना चाहता हूँ वो डाल दिया हूँ। जैसे ही लॉगिन पिन डालेंगे यहाँ पे कुछ देर प्रोसेसिंग चलेगा तो आपको थोड़ी देर वेट करना है। उसके बाद आप देख सकते हैं सक्सेस दिखाई दे रही है, यहाँ पे ग्रीन टिक आपको दिखाई दे रहा है कि आपका यहाँ पे लॉगिन पिन सक्सेसफुली क्रिएट हो चुका है। Login pin has been set successfully आप यहाँ पे देख सकते हैं। आपका दोस्तों मोबाइल बैंकिंग का लॉगिन पिन बन चुका है। अब दोस्तों आपको प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा फोर डिजिट का, वो ओटीपी आपको ऊपर में डाल देना। उसके बाद सेट ट्रांजैक्शन पिन आपको डालना है। सबसे पहले ओटीपी आपको डालना, आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को आपको फोर डिजिट का ओटीपी जो आएगा उस ओटीपी को डाल देंगे। उसके बाद सेट ट्रांजैक्शन पिन, ट्रांजैक्शन पिन आपको फोर डिजिट का बना लेना याद है दोस्तों, लॉगिन पिन और ट्रांजैक्शन पिन दोनों सेम नहीं होना चाहिए, अलग होना चाहिए। सेट ट्रांजैक्शन पिन आप डाल देंगे, फिर से आपको कंफर्म ट्रांजैक्शन पिन भी डाल देना है। उसका सबमिट का ऑप्शन दिखाई देगा, सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। ट्रांजैक्शन पिन दोस्तों इसलिए बनाया जाता है, जब आप मोबाइल बैंकिंग से किसी को पैसा ट्रांसफ़र करेंगे तो ट्रांजैक्शन पिन की जरूरत पड़ती है। तो ट्रांजैक्शन पिन आपको फोर डिजिट का बना लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे में रेड कलर में सबमिट का ऑप्शन दिखाई देगा, सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। सबसे पहले दोस्तों आपको करना क्या होगा, ऊपर में आपको फोर डिजिट का एसएमएस आएगा, यानी कि ओटीपी आएगा, आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी डालेंगे। उसके बाद आपको सेट ट्रांजैक्शन पिन में ट्रांजैक्शन पिन बना लेना है, फिर से कंफर्म ट्रांजैक्शन पिन आपको डाल देना है। उसके बाद सबमिट का ऑप्शन दिखाई देगा, सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पे सक्सेस दिखाई दे रहा है, transaction pin has been set successfully. आपका ट्रांजैक्शन पिन भी बन चुका है, लॉगिन पिन बन चुका है, ट्रांजैक्शन पिन बन चुका है। अब दोस्तों आपको करना क्या होगा, नीचे में प्रोसीड का ऑप्शन दिखाई देगा, सिंपल से आपको इस प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों इस प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों यूनियन बैंक के मोबाइल बैंकिंग में आपको लॉगिन करना है। तो लॉगिन करने के लिए करना क्या होगा, लॉगिन के ऑप्शन पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों इस रेड वाले लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपको दोस्तों लॉगिन पिन मांगेगा। जो दोस्तों अभी आपको मैंने बताया कि फोर डिजिट का जो लॉगिन पिन बना है वही लॉगिन पिन आपको यहाँ पे डाल देना है। या फिर दोस्तों आप फिंगरप्रिंट भी दे सकते हैं, पर दोस्तों यहाँ पे मैं लॉगिन पिन देना चाहता हूँ। जो मैं लॉगिन पिन बनाया हूँ वो लॉगिन पिन मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। लॉगिन पिन आपको डाल देना। जैसे ही लॉगिन पिन आप डालेंगे यूनियन बैंक के मोबाइल बैंकिंग में सक्सेसफुली आप लॉगिन हो जाएंगे। चलिए दोस्तों मैं यहाँ पे अपना लॉगिन पिन डालता हूँ। लॉगिन पिन जैसे ही दोस्तों मैं डालूंगा यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं परमिशन मांगेगा, जो भी परमिशन मांगेगा आपको अलाउ कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे बोल रहा है सिक्योरिटी क्वेश्चन आपको सेलेक्ट करने के लिए, तो यहाँ पे तीन सिक्योरिटी क्वेश्चन आपको सेलेक्ट करना है। जो भी सिक्योरिटी क्वेश्चन आप सेलेक्ट करेंगे उसका आंसर नीचे में देना है। तो यहाँ पे तीन आपको सिक्योरिटी क्वेश्चन सेलेक्ट करना है। फर्स्ट वाले में जो भी आप सिक्योरिटी क्वेश्चन सेलेक्ट करेंगे उसका आंसर नीचे में डालेंगे। सेकंड वाला उस सेम तरीके से आप दोस्तों सेलेक्ट करेंगे और दोस्तों आंसर डालेंगे। चलिए यहाँ पे मैं फर्स्ट वाला सेलेक्ट कर लेता हूँ। फर्स्ट वाला सेलेक्ट करने के बाद जो भी मैं यहाँ पे सेलेक्ट करूँगा उसका दोस्तों नीचे में आपको आंसर देना पड़ेगा। यहाँ पे दोस्तों सिंपल सा क्वेश्चन होता है, उसको आप बहुत ही आसानी से यहाँ पे आंसर दे सकते हैं। कोई भी एक यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे उसका आंसर आप दे देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपको इसी तरह से सिक्योरिटी क्वेश्चन सेलेक्ट करना है, उसको आंसर बारी बारी से आपको दे देना है। तीन सिक्योरिटी क्वेश्चन सेलेक्ट करना है, तीनों का आंसर आपको दे देना है। आंसर देने के बाद आपको करना क्या होगा, रेड कलर में आपको प्रोसीड का ऑप्शन दिखाई देगा, प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे कुछ देर प्रोसेसिंग चलेगा। उसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों आपका मोबाइल बैंकिंग सक्सेसफुली रजिस्ट्रेशन हो चुका है। अब दोस्तों आपको करना क्या होगा, गो टू होम का ऑप्शन दिखाई देगा नीचे में, सिंपल सा आपको गो टू होम वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे दोस्तों गो टू होम वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आप दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, फिंगरप्रिंट देना चाहते हैं तो ठीक है, नहीं तो दोस्तों आपको नो कर देना। अगर आप फिंगरप्रिंट लगाना चाहते हैं मोबाइल बैंकिंग में तो यस पे क्लिक करेंगे, वरना दोस्तों आपको नो पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे बताया गया कि किस तरीके से आपको आइकन चाहिए, तो यहाँ पे दो दिया गया है, जो भी आप सेलेक्ट करेंगे वो सेलेक्ट करके अप्लाई के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर दोस्तों मैं एक सेलेक्ट कर रहा था जो ऑलरेडी पहले से सेलेक्ट है, मैं इसी को दोस्तों मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद सेलेक्ट करने के बाद अप्लाई के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको क्विट ऐप लिखा हुआ है, कंटिन्यू, तो आपको सिंपली क्या करना है, कंटिन्यू का ऑप्शन दिखाई देगा, सिंपल से आपको इस कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों जब आप यूनियन बैंक के मोबाइल बैंकिंग में लॉगिन होंगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस शो करेगा। अब दोस्तों किसी को भी पैसा ट्रांसफर करना है या फिर दोस्तों एटीएम कार्ड को अप्लाई करना है या फिर दोस्तों किसी को बेनिफिशरी ऐड करना है या फिर दोस्तों आप यूनियन बैंक के मोबाइल बैंकिंग से बैंक स्टेटमेंट निकालना चाहते हैं तो कैसे निकाल सकते हैं, मैं दोस्तों सभी का वीडियो मैं नेक्स्ट वीडियो में लाऊंगा, आप उसको देखकर बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। पर दोस्तों मैं यहाँ पे बताया हूँ कि किस तरह से यूनियन बैंक के मोबाइल बैंकिंग में फर्स्ट टाइम रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। आपको दोस्तों ब्रांच जाने की ज़रूरत नहीं है, आप घर बैठे ही रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। मैं जो प्रोसेस आपको बताया वो डेबिट कार्ड के थ्रू है। अगर दोस्तों आपका वह डेबिट कार्ड है तो दोस्तों घर बैठे ऑनलाइन अपने मोबाइल फ़ोन से ही यूनियन बैंक के मोबाइल बैंकिंग में रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। यूनियन बैंक के मोबाइल बैंकिंग में जो भी फ्यूचर है मैं सभी फ्यूचर का वीडियो में बारी बारी से बनाऊंगा। आप चाहे तो दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, उसके बाद यूनियन बैंक का आप सभी फ्यूचर का लाभ ले सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आप घर बैठे ऑनलाइन अपने मोबाइल फ़ोन से यूनियन बैंक के मोबाइल बैंकिंग में रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। I hope दोस्तों वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद वीडियो को लाइक करें और दोस्तों चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।